Hey guys, welcome back to our channel KN ACADEMY. आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक वो है DXC full interview process. इस वीडियो में मैं DXC के फुल इंटरव्यू प्रोसेस बताने वाला हूं कि DXC के नंबर ऑफ राउंड्स क्या होते हैं इंटरव्यू के, एंड DXC का जो written test का सिलेबस क्या होता है। उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड ऑल्सो अगर आपको daily internship update and job update चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहां से आपको free placement material and daily internship update and daily updates मिलते रहेंगे। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है वीडियो के, वहां से जाके आप ज्वाइन कीजिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं DXC के टोटल राउंड्स ऑफ इंटरव्यू कि DXC में इंटरव्यू के राउंड्स कितने होते हैं। So there are total 4 rounds in DXC। सबसे पहले जो हमारा राउंड होता है वो है written test, जो कि ऑनलाइन written test होता है, and then group discussion. Written test हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वैसे तो सारे राउंड ही इंपॉर्टेंट हैं, एलिमिनेशन राउंड है, अगर आपने एक भी क्रैक नहीं कर पाया तो आप नेक्स्ट राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। तो written test, then group discussion, then technical interview, then HR interview. Okay, तो गाइस ये तो हो गया हमारा इंटरव्यू राउंड्स के कितने राउंड्स होते हैं टोटल की selection process में। तो गाइस आइए अब हम बात कर लेते हैं एक एक राउंड्स की, कि राउंड्स में क्या होता है, क्या पूछा जाता है, written test का सिलेबस क्या होता है। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं written test के सिलेबस की, जो कि on campus and off campus में क्या टेस्ट पैटर्न होता है उसका। तो गाइस इसमें हमारे तीन चार सेक्शन होते हैं, जो होते हैं aptitude, technical MCQ, automata fix and essay writing. Okay, तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में क्या होता है, कितने सेक्शन होते हैं वहाँ पे, 3 section, quant, logical and verbal. अब गाइस यहाँ पे देख लेते हैं कि number of question and total time कितना होता है। ओके, तो क्वांट, क्वांट में नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं 16 एंड 16 मिनट में हमें सॉल्व करना होता है। एंड लॉजिकल में 14 क्वेश्चन 14 मिनट, वर्बल में 12 question 12 minute, technical MCQ 12 question 15 minute. Okay, and automata fix 7 question 20 minute, essay writing 1 question 20 minute. वैसे यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ एसे राइटिंग से। तो गाइस क्या होता है, बेसिकली बहुत सारी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होती है कि एसे राइटिंग में क्या होता है। एसे राइटिंग बेसिकली हमारी रिटन कम्युनिकेशन इसके रिटन इंग्लिश टेस्ट के लिए ही होता है एसे राइटिंग, जिसमें आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा जिसको आपको 20 मिनट में कंप्लीट करना है। नॉर्मल जनरल टॉपिक आपको मिलेगा, राइट। आपको 150 वर्ड्स टू 20 वर्ड में वहाँ पे आपको ऐसे लिखना है। तो this is only for written communication skills, right, written English test, right. So total question जो हमारे हैं written test के DXC में वो है 62 question and 100 minute total time है written test का, राइट। गाइस ये तो हो गया हमारा written test का टेस्ट पैटर्न, राइट, जो कि हमारा पहला राउंड है written test. अगर आपने इस टेस्ट पैटर्न को फॉलो किया एंड इसके थ्रू आपने प्रैक्टिस की तो आपका DXC का written test क्लियर हो जाएगा।
अब हम बात कर लेते हैं कि written test के जो सेक्शन है उनमें क्या-क्या पूछा जाएगा, कौन सी टॉपिक पे हमें प्रैक्टिस करना है, कौन से टॉपिक पे हमें फोकस करना है, कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं। तो क्वांट में कौन से टॉपिक होते हैं, LCM, HCF, divisibility, probability, speed and distance, number system, equations, profit and loss, ratio and proportion and percentage, averages, probability, clocks and calendars, coordinate geometry. So बहुत सारी टॉपिक है जिनको आपको प्रैक्टिस करना है, बस आज वहाँ अच्छे से करके जाना है। अगर आप एप्टीट्यूड की प्रिपेयर करते हैं तो बेसिकली नॉर्मल क्वेश्चन जो जनरल मैथमेटिक्स के टॉपिक हैं वो आपको प्रिपेयर करना है, जो कि मैंने आपको बता दी है। अब आगे बात कर लेते हैं तो बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग की, कि लॉजिकल रीजनिंग में कौन से टॉपिक वहाँ पे पूछे जाते हैं। वो है coding, decoding, directional sense, seating arrangement, visual reasoning, blood relation, flow chart, statement and conclusion, data sufficiency and also data interpretation. अब डेटा इंटरप्रिटेशन को वो क्वांट का पार्ट बनाने लगे हैं, तो आपको क्वांट में भी देखने को मिलेगा डेटा इंटरप्रिटेशन। ओके, तो हमारी बात हो गई क्वांट्स एंड लॉजिकल की एंड वर्बल। वर्बल में नॉर्मल इंग्लिश ग्रामर के ही टॉपिक वहाँ पे आएंगे, like antonyms, synonyms, vocabulary, jumbled up sentence, prepositions, conjunctions and also paragraphs. तो उसके तीन चार क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे पैराग्राफ्स के। तो गाइस नॉर्मल ग्रामर के क्वेश्चन आपको वर्बल में प्रैक्टिस करके जाना है एंड प्रिपेयर करके जाना है। एंड टेक्निकल एमसीक्यू, गाइस टेक्निकल एमसीक्यू में आपकी प्रोग्रामिंग की थ्योरेटिकल, लाइक बिकॉज हमारे एमसीक्यू है तो आपको प्रोग्रामिंग की थ्योरेटिकल नॉलेज, उसका बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, like data types, iteration, recursion, decision tree, like decision, sorry, decisions, trees, graphs, queues, hash tables, heap, searching and sorting, polymorphism, like OOPS concept and basic concept आपको अच्छे से आनी चाहिए फॉर टेक्निकल एमसीक्यू। ये तो हो गई हमारी written test की quant, verbal, technical MCQ. Guys अब आते हैं ऑटोमेटा फिक्स पे। बहुत सारी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होती है कि सारे नॉर्मल एप्टीट्यूड उनका हो जाता है, बट एक राउंड होता है, एक सेक्शन होता है जो कि written test के ही अंदर ही आता है, ऑटोमेटा फिक्स। उसमें क्या पूछा जाता है, ये डिपेंड करता है कंपनीज पे कि वो ऑटोमेटा टेस्ट में, ऑटोमेटा फिक्स राउंड में क्या रखने वाले हैं, राइट। तो उसमें बेसिकली नॉर्मल जो क्वेश्चंस होते हैं वो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के input output question, errors, spotting error, like, uh, इसमें क्या लॉजिकल एरर जो होता है उस टाइप के question, and some logical questions like pattern and a short short program इसमें पूछे जा सकते हैं ऑटोमेटा फिक्स में। तो इस टाइप के क्वेश्चन ऑटोमेटा फिक्स में आपको देखने को मिलेंगे। तो गाइस हम बात कर चुके हैं quant, verbal and logical reasoning and technical MCQ and automata के टॉपिक्स की, कि कौन-कौन से टॉपिक्स उसमें पूछे जाते हैं। तो एंड एक बार आप फिर से टेस्ट पैटर्न को नोट कर लीजिए, टेस्ट पैटर्न को देख लीजिए कि क्या हमारा टेस्ट पैटर्न होने वाला है DXC के written test में और राउंड में, right, because this is very very important, right. तो ये जो हमारे टोटल राउंड्स हो चुके हैं कि written test हमने डिस्कस कर लिया है, टोटल किसका टेस्ट पैटर्न क्या है, टॉपिक्स कौन कौन से पूछे जाएंगे, राइट। अब हम बात कर लेते हैं group discussion. This is only for communication round, right.
तो ग्रुप डिस्कशन का जो राउंड होता है वो बेसिकली आपको थोड़ा प्रैक्टिस करना है टॉक करके एंड, uh, तो प्रैक्टिस से आपका ग्रुप डिस्कशन राउंड क्लियर हो जाएगा। जनरल इंस्टेंट मूवमेंट पे वहाँ पे आपको टॉपिक दिया जाएगा, तो वो ग्रुप डिस्कशन में होता है। And then technical interview, technical में, टेक्निकल इंटरव्यू में आपकी, अ, प्रोग्रामिंग नॉलेज एंड ऑल्सो आपके प्रोजेक्ट्स एंड पूरा रेज्यूम के रिगार्डिंग आपसे पूछा जाएगा। तो गाइस मैं आपको चीज़ बता दूं कि अगर आपको कंफ्यूजन है कि हम टेक्निकल राउंड को कैसे प्रिपेयर करें, project specially how to prepare for projects and किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्रोडक्ट प्रोजेक्ट में एंड हमें किस टाइप से आंसर करना चाहिए, वो चैनल पे ऑलरेडी वीडियो बनी है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग। एंड ऑल्सो अगर आपको एप्टीट्यूड प्रिपेयर करने के लिए बहुत कंफ्यूजन हो रही है कि हम एप्टीट्यूड कहाँ से पढ़ें, कि बहुत सारी रिसोर्सेज हो जाती हैं तो मिक्सअप हो जाता है उनका, तो बहुत कंफ्यूजन हो जाती है, बट ऐसा नहीं होना है। अम, हमारे चैनल पे भी वीडियो बनी है कि आपको बेस्ट रिसोर्सेज एंड ऑल्सो कहाँ से प्रिपेयर करना है, कैसे प्रिपेयर करना है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके क्लिक कीजिए, तो वहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा एप्टीट्यूड राउंड को क्लियर करने के लिए। एंड ऑल्सो एचआर राउंड की भी वीडियो बनी है, तो एचआर राउंड के फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, जो कि टोटल जितनी भी पॉसिबिलिटी होती है एचआर राउंड के क्वेश्चंस पूछे जाने की, एचआर राउंड में क्या पूछा जा सकता है, वो सब कुछ वीडियो में बताया है। सो वहां से जाके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो को अच्छे से देख सकते हैं, राइट। सो इस वीडियो में इतना ही, DXC का फुल इंटरव्यू प्रोसेस एंड आगे की वीडियो में हम और भी कंपनीज के ऐसी प्रोसेस डिस्कस करेंगे एंड ऑल्सो और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे। सो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you guys, thanks for watching.